नमस्कार दोस्तों। तो दोस्तों हम आज एक नया सब्जेक्ट शुरू करने जा रहे हैं, सेमेस्टर फाइव DUSOL के सारे लेक्चर्स आपको यहाँ मिलेंगे और मैं कोशिश कर रहा हूँ इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट्स जो आप पहली बार पढ़ रहे हो, पहली बार सुन रहे हो, जिसमें मेरी कोई मैं मतलब आपकी हेल्प कर पाऊँ। तो सेमेस्टर फाइव बीकॉम प्रोग्राम की बात हो रही है यहाँ पे, और ये है Industrial Law. दोस्तों ये वो सब्जेक्ट है जैसे कि जैसा भी मैंने पर्सनल फाइनेंस भी पढ़ाया आपको, वो हमें पर्सनली अपने फाइनेंशियल प्लानिंग के बारे में तो सिखाता ही है, फाइनेंशियल एडवाइजर बनने के बारे में भी सिखाता है, खुद के पैसे को कैसे बनाना है वो सिखाता है। और ये Industrial Law आपको ये सिखाता है कि कल हो के आप बिजनेस करोगे, ग्रेजुएट हो जाओगे तो आपको कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना होगा, या फिर आप किसी कंपनी में जाके काम करते हो तो वहां पे आप कौन-कौन सी चीजों का ध्यान रखोगे, और अगर नहीं रखोगे ध्यान तो आपको निकाल भी दिया जाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। और जब आप ये सब पढ़ के जाओगे ना इंडस्ट्री में तो आपको बहुत मजा आने वाला है यार। आपको लगेगा कि यार मैंने तो यही सब पढ़ा है, मतलब पढ़े हुए का रियल में यूज करना एक अलग ही बात होती है। फिर फीलिंग आती है यार मजा ही आ गया पढ़ के। ठीक है, तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सब्जेक्ट से बिल्कुल एकदम से आपको प्यार हो जाएगा, इस सब्जेक्ट से मजा आएगा पढ़ के। तो हम देखते हैं क्या क्या पढ़ना है। तो ये है content, unit one, lesson one, employees provident fund and miscellaneous provision act 1952। Provident fund PF, PF से सारे के सारे कानून हैं इसमें। पीएफ कब एप्लीकेबल होता है, कैसे कैलकुलेट करते हैं, कब डिपॉजिट किया जाता है, कैसे काटा जाता है एम्प्लॉय की सैलरी से। लोग बोलते हैं यार सैलरी तो पचास हजार है लेकिन इन हैंड चालीस ही है, तो ये क्या कट जाता है इनकी सैलरी से, यार ये पीएफ के नाम पे काट लेते हैं, टैक्स काट लेते हैं। तो भाई पता होना चाहिए यार आपको। और आप तो भाई बीकॉम ग्रेजुएट होने जा रहे हो तो आप एक अलग ही नॉलेज वाले होंगे, क्योंकि इसमें तो हमें पढ़ाया ही जाता है भाई। डॉक्टर्स इंजीनियर को थोड़ी ना ये सब पढ़ाया जाता है, वो तो बेचारे ढूंढते रहते हैं कोई दोस्त मिल जाए, किसी कंसल्टेंट के पास चले जाए, यार देखो यार मेरी इतनी सैलरी इतना कट के आ रहा है, मेरा टैक्स का रिटर्न देख लो यार, मेरी फाइनेंशियल प्लानिंग कर दो। ठीक है, यूनिट टू में आप करेंगे एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस एक्ट 1948, इसमें ईएसआईसी भी बोलते हैं इसको शॉर्ट में। इसमें क्या है कि एम्प्लॉय की हेल्थ के लिए उसकी ही सैलरी से कुछ पैसा काट लेते हैं, फिर उसको एक इंश्योरेंस प्रोवाइड करते हैं, और ऐसे ऐसे हॉस्पिटल्स बने हैं जहाँ पे उस इंश्योरेंस के बेस पे अपना इलाज करा सकते हैं। बेनिफिट्स अवेलेबल टू एम्प्लॉय, और एम्प्लॉय को क्या क्या बेनिफिट है। देखो यहाँ भी एम्प्लॉय की बात हो रही है, यहाँ भी एम्प्लॉय की बेनिफिट की बात हो रही है, और ये है पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट 1936 और पेमेंट ऑफ बोनस एक्ट 1965। ये भी यहाँ पे एम्प्लॉय की बात हो रही है कि भैया फैक्ट्री में काम करने वाले लोगों को कितना वेजेस दिया जाता है। मिनिमम वेजेस की बात होती है कि कम से कम इतना वेजेस तो दिया ही जाएगा, आप उनका शोषण नहीं कर सकते।
जो बेचारे मजदूर होते हैं, वर्कर होते हैं, फैक्ट्री में काम करते हैं, लेबर होते हैं, तो पेमेंट ऑफ वेजेस एक्ट उनको प्रोटेक्ट करने के लिए आया है कि भाई उनकी भी तो जीवन है ना, उनको भी तो अपनी फैमिली देखनी है, बेचारे बड़े उम्मीद से अपने एक एक पैसे बचा के अपने बच्चों को पढ़ाते लिखाते। देखो जिसके पास बहुत सारे रिसोर्सेज अवेलेबल है ना, तो शायद उनको उस रिसोर्सेज का महत्व नहीं पता या वैल्यू नहीं पता, लेकिन आप ऐसे परिवार में जाके देखो जहाँ पे नौ दस हज़ार रुपये इनकम है और फिर भी उनके सपने यही है कि किसी तरीके से उनके बच्चे पढ़ लिख ले, क्योंकि उनको पता है पढ़ने लिखने का महत्व क्या है। अगर कोई फैक्ट्री में एज ए सिक्योरिटी गार्ड काम करता है या कोई वर्कर काम करता है और वो जब कोई देखता है किसी एक यंग बंदे को बिल्कुल एक वेल मेंटेन ड्रेस में और पता चलता है यार ये इस कंपनी का अकाउंट्स मैनेजर है, फाइनेंस मैनेजर है, तो उनकी आंखों में ना वो सपना दिखता है अपने बच्चों के प्रति भी, अपने बच्चों के लिए भी, कि वो भी अपने बच्चे को पढ़ाएंगे लिखाएंगे, मेरे बच्चे को ना ये काम नहीं करना पड़ेगा, वो भी आराम से मज़े की लाइफ जिएंगे, आएंगे आराम से और अपना खूब सारा पैसा कमाएंगे। बस देखो कुल मिला के मैं ये कहना चाहता हूँ कि सपने देखने का हक सबको है, उसको पूरा भी करते हैं लोग मेहनत करके। तो अगर हमारे पास रिसोर्सेज अवेलेबल है तो हम खुद को लकी समझें और बेस्ट यूज़ करें उन रिसोर्सेज का, ताकि हम लाइफ में देखो आगे तो सब बढ़ते हैं नो डाउट, लेकिन हमें अगर जल्दी बढ़ना है ना तो थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है, चलो ज़्यादा ज्ञान की बातें हो गई, आगे बढ़ते हैं। Lesson unit 4 lesson 1 the payment of gratuity act 1972। यहाँ भी एम्प्लॉय की ही बेनिफिट की बात हो रही है। यहाँ क्या वेजेस इतना देना, यहाँ क्या बोनस इतना देना है, यहाँ ग्रेचुटी, ग्रेचुटी क्या होता है? देखो अगर एक मिनिमम 4 या 5 साल आप किसी कंपनी में बिता लेते हो ना, तो जब 5 साल बाद अपने आप आपने अपनी लाइफ के 5 साल दे दिए, क्वालिटी टाइम दे दिया किसी कंपनी को, तो वो कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जब इतना टाइम बिताने के बाद जा रहे हो तो आपको कुछ एक्स ग्रेशिया अमाउंट और एक्स्ट्रा अमाउंट दिया जाए, ताकि आप थोड़े से लाइफ में सेटल हो पाओ। यूनिट 5 है एम्प्लॉय कंपनसेशन एक्ट। देखो ये भी एम्प्लॉय, तो कुल मिला के ओवरऑल अगर हम देखें जितने भी एक्ट पढ़ेंगे सबका ऑब्जेक्टिव एक ही है, एम्प्लॉय की बेनिफिट के लिए सारी चीजें होनी चाहिए। तो सर इन सब की जरूरत क्यों पड़ी? भाई अगर ये सब चीजें नहीं होंगी ना तो ये जो बिजनेसमैन है जो पैसा कमा रहे हैं, ये लोग कुछ नहीं सोचेंगे समाज के बारे में, कुछ नहीं सोचेंगे इनकी लाइफ के बारे में। फिर तो यही बात होगी कि आज़ादी से पहले भी वो लोग ऐसे ही लाइफ जी रहे थे, आज़ादी के बाद भी ऐसे ही लाइफ जिएंगे। तो ये जो कानून बनाए जाते हैं वो बेनिफिट के लिए बनाए जाते हैं, आम लोगों के लिए बनाए जाते हैं, ताकि इनको भी जीने का हक हो, इनके भी बच्चों को पढ़ने का अधिकार मिले, इनके भी सपने पूरे हो सकें। तो हम इन सारे एक्ट को उसी ऑब्जेक्टिव के लिए पढ़ेंगे ना, तो बहुत मजा आएगा चीज़ों को समझने में, और आपको लगेगा यार हाँ मेरे पास कुछ ना स्पेशल नॉलेज है।
समझ रहे हो? अदर देन कॉमर्स ग्रेजुएट या अदर देन कॉमर्स पर्सन जो कॉमर्स की पढ़ाई नहीं करते उनको थोड़ी ना पता होगा पीएफ के बारे में, एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस के बारे में। अगर पता करना चाहेंगे ना तो उनको ये सब पढ़ना पड़ेगा भाई। और हमें तो इतना फायदा है, हमारे तो सिलेबस में यही है और हमारी तो लाइफ से चीज़ों को रिलेट कर सकते हैं। कंपनी में जाओगे एक एक चीज़ की एप्लीकेबिलिटी देखोगे, अरे हाँ इस कंपनी में पीएफ नहीं है, अबे देखते हैं क्या क्या हमने पढ़ा है, पीएफ एप्लीकेबल कब होता है, क्यों नहीं है यहाँ पे। पढ़े लिखे रहोगे तभी तो आवाज़ उठाओगे। चलो जी, तो कुल मिला के ना ये एक इंट्रोडक्शन वीडियो मैं बनाता हूँ हर एक सिलेबस को एक्सप्लेन करने के लिए, ताकि आपका एक ओवरऑल आइडिया मिल जाए। तो ये वीडियो में सिर्फ मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया है कि मैं क्या पढ़ाने जा रहा हूँ आने वाले लेक्चर्स में, ताकि आपको थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाए। और फिर तो हम आराम से डिटेल में पढ़ेंगे ही, एक एक एक्ट को बिल्कुल अच्छे से समझेंगे और फिनिश करेंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये सारा पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर दो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। और मेरी यही कोशिश है कि यार ये जो DUSOL के बच्चे हैं ना, उनके लिए मैं पूरा पढ़ा देना चाहता हूँ। अगर कोई सब्जेक्ट उठाया है तो उसको पूरा पढ़ा दूँ। हाँ, हो सकता है कई बार टाइम की कमी की वजह से मैं शायद लेक्चर्स नहीं अपलोड कर पाता, बट मेरा ऑब्जेक्टिव यही है। तो मैं चाहता हूँ, मैं भी, मैंने भी आप लोगों की तरह पढ़ाई की है, मैं एज ए अकाउंट्स और फाइनेंस मैनेजर काम कर रहा हूँ इंडस्ट्री में। तो आप लोग भी करो यार, बनो, आप लोग भी पहुँच सकते हो और मेरे से तो बहुत आगे जा सकते हो। तो इसी उम्मीद के साथ मैंने थोड़ा सा एक सोसाइटी के, कह सकते हैं कि सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से, पॉइंट ऑफ व्यू से कि सोचा कि चलो जी मैंने इतना पढ़ा है, इतना सब कुछ करने को मिल रहा है, तो थोड़ा सा पार्ट मैं भी शेयर करूँ आप लोगों के साथ। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आ रहा होगा मेरी क्लासेस, जो मेरी वीडियोज हैं, बीच बीच में मैं इंडस्ट्री की चीज़ें भी शेयर करता रहता हूँ। और मेरे चैनल पे एक और मैं एक प्लेलिस्ट में आप जाके देख सकते हो, इंडस्ट्री प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के नाम से मैंने एक वीडियो बना रखा है, मतलब एक प्लेलिस्ट बना रखा है, उसमें भी वीडियोज अपलोड करता रहता हूँ। जो लोग इंडस्ट्री में मेरे वीडियोज देखते हैं या मेरे चैनल पे कमेंट करते हैं अपनी एक्चुअल प्रॉब्लम, मैं उनकी प्रॉब्लम का भी सोल्यूशन देता हूँ। तो आपका एक जॉब लगने के बाद का भी कोच मैं बन सकता हूँ और जॉब लगने से पहले का भी कोच मैं बन सकता हूँ। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में लेसन नंबर वन के साथ, एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड और मिसलेनियस प्रोविजन एक्ट पढ़ेंगे। तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।